नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 और 20 सितंबर मकर रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आपका एक और नया समय आ चुका है अब आप सभी के लिए जीवनकाल में बहुत ही अच्छे खुश खबरी भगवान महाकाल के आसिम आसिरवाद से आपको प्राप्थ होने वाले हैं जिहां दोस्तों आपको बता दें कि आने वाली हद्द दिनों के अंदर में आपको पांच बड़े सुप समाचार मिलने वाले हैं जिहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान आपको बहुती बड़े चीज देने वाले हैं जिने पाकर आप खुशी से बिल्कुली गदगद हो जाएंगें। जिहां दोस्तों, बड़से दोस्तों आप आपकी जर्रत होती है कि इन सबी चीज़ों को बिल्कुली प्रेम भाव से लेने का। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे एसे जातक होते हैं कि चीजों को सुनते ही खुसी से उचल पड़ते हैं और ढिंढोरा पिटने लगते हैं लेकिन दोस्तों आपको ये भूल कर भी या शमय बिल्कुल भी नहीं करना है जी हाँ दोस्तों शबसे पहले दोस्तों आपको जानना है कि केसे या चीज आपको प्राप्त हो सकती है इनक तभी की जानकारी आज की इस वीडियो में हम पूरे विस्तार से ग्रहों के गोचर पर निर्मित बताए हैं तो दोस्तों वीडियो को आंततक आप जरूर देखिएगा तभी दोस्तों आप इन्हें जान पाएंगे और तभी ये पांच सुप समाचार आपके हाथों में होंगे जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आपके जीवन काल में ये बड़ा चमतकार होने वाले हैं भगवान महाकाल के आसिम असिरवात से जी हाँ दोस्तों अब आपके जीवन काल के सारे परकार के सारे कश्टों का शारे परकार के समस्याओं का अंतश्वम देवों के देव महादेब करने वाले हैं और खुस्यों का शमय आपको देने वाले हैं जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता दें कि आने वाले दो दिनों के अंदर यानि कि दोस्तों कल से भगवान महाकाल आपके जीवन काल में इससे चमतकार करने वाले हैं जिसे कि दोस्तों आपके दूस्मन का भी होस उड़ जाएगा जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता दें कि इन वातों का अब बिलकुल भी मजाक मत समझेगा जी हाँ दोस्तों क्योंकि दोस्तों भगवान चाहे तो क्या नहीं कर सकते हैं जीवन काल में अपने सभी भगतों को वह च्छन भर में जीरो से एक सो तक पहुँचा सकते हैं ऐसे उनकी माया है जी हां दोस्तों बस हमें यह करना है कि अच्छे कर्म करना है जी हां दोस्तों और जब भगवान का इस समय आता है तो दोस्तों वह किसी न किसी रूप में हमें उनका परणाम दे ही देते हैं जी हां दोस्तों और अब अश्रमें आ चुका है जब आपके सारे परश्टों का निवारन होने वाले हैं और जो भी दुख के परसिती से आप गुजर रहे थे दोस्तों उनसे छुटकरा मिलकर आपको खुसियों का मार्ग दिखाने वाले हैं जी हां दोस्तों आपको बता दें कि कल से आने वाले दो दिनों के अंदर में आपके जीवनकाल की स कुस्यों का बारिस होने वाली है क्योंकि दोस्तों आपको बता दे कि इंसान सची सर्दा से भगवान पर विश्वास करता है तो दोस्तों भगवान भी उन सभी विश्वास करने वालों का दिल नहीं तोड़ता जिहां दोस्तों चाहे जैसा भी हो भगवान अपने भगतों की मदद किसे न किसी रूप में जरूर ही कर देते हैं जिहां दोस्तों और ये बात हमने आपको पिछले कई वीडियो में भी बताए गए हैं लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दें कि सची सर्दा होना सबसे बड़ी चीज है क्योंकि दोस्तों विश्वा सची सर्दा होना चीज है जिनसे हम पत्थर में भी भगवान को प्राप्त कर सकते हैं जी हां दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान महाकाल आपको जो सबसे बड़ी चीज देने वाले हैं उन्हें आपको शम्हाल कर रखने हैं और दोस्तों ये बात आपको बिलकुल भी आपने ही अंदर रखना है ये बात कहीं पर भी आपको नहीं धिंडोरा पिटना है क्योंकि दोस्तों जहां भी आप इन बातों को धिंडोरा पिटते हैं तो दोस्तों वहीं से आपकी जीवनकाल की बुरी दौर सुर्य हो जाती है, आपके दुसमन आपसे चालू वेकती, आपके सचाई जानकर वे पहली आपसे इस्याख करने लगते हैं, और आपकी कार्व में वीगन बधायं किस पर कर आये, उनके लिए वे तयारिया करने लगते हैं, तो दोस्तों ये बात ब तो जहाँ महतुपून है जानकारी के बारे में भी जानेगे। किहाँ समय आपको किन किन छातरों को लेकर शाधारे health कुन से कार आपके लिए भागह सालिए होगे। और किन छातरों में आपको कार करने से लाप की प्राप्ति होगी। भगवान महाकाल के आसिम आसिरवाद से आपके घर के माहल में पारबारी जीवन में आपके परते एक छेतर में क्या-क्या सुधार होंगें, क्या-क्या चमतकार होंगें, तो दोस्तो आन्त तक देखेगा, उशे पले दोस्तों, जो विक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट ब लें, साथ ये बिल आइकन को प्रेश करके और पर्स लेट कर लें, तो ये दोस्तों बात करते हैं, सुरुआत करते हैं स्री किरसिन जी के एक बहुती अच्छे परम ग्यान सी, एक बहुती अच्छे विचार सी, जो कि दोस्तों आपको इन दोनों में एक इक्छा सक्ती बरसाएंगे, ये बात जब किसारों ने सुनी तो उन्होंने अपने हल बगेरा फैक कर रख दी, लेकिन एक किसान अपने नियमत अनुसर हल चला रहा था, कुछ बादन थोड़ा नीचे से गुजरा और किसान से बोला, क्यों भाई, पाने तो हम बरसाएंगे नहीं, फिर क् बात नहीं, जब बरसेगा तब बरसेगा, लेकिन मैं हल इसलिए चला रहा हूँ, कि मैं दस साल में कहीं हल चलाना भूलना जाओं, अब बाधल भी घाबरा गए, कि कहीं हम भी बरसाना भूलना जाए, तो वो तूरंद बरसने लगे, और उस किसान की जीत मेहनत में बदल ग जई, जिन्होंने सब फैक कर रख दिये थे, वो हाथ मलते ही रह गई, इसलिए दोस्तों लगे रहो, भले ही परसितियां अभी हमारे विपरित में नहीं है, लेकिन आने बाला समय, निसंदे हमारे लिए अच्छा होगा, इसलिए कहते हैं कि कामयाबी उन्ही को मिलती है, ज जिहां दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सामत हैं, स्री कृष्ण का यह घ्यान अगर आपको अच्छा लगा हो, तो दोस्तों बीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें, और इनके लिए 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 जैस्री कृष्ण, राधी राधी, तो आई दोस् खबरियां या समय देने वाले हैं, बात करते हैं पूरी विस्तार से, दोस्तों सबसे पहले आप सभी को बता दें कि, जब भी इसवर का चमतकार हमारे जीवन काल में चलते हैं, तो दोस्तों इनका कारण कोई ना कोई जरूरी होता है, जिहां दोस्तों, अगर हमारे जीवन काल में संकट आते हैं तो दोस्तों इनका सीधा सा कारण यह होता है कि हमने अपने जीवन काल में कुछ ऐसी गलती की है जिनके कारण इस वर हमारे जीवन काल से रूट गई है जिहां दोस्तों जिनके कारण हमें यह शफलता हाथ लग रही है लेकिन दोस्तों जब भी हम अच्छे कर्म करते हैं जब भी हम इस वर पर विश्वास करके कारों में कार करते हैं तो दोस्तों वह कार हमारा मेहनत जरूर ही रंग लाता है जिहां दोस्तों और अ दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान महाकाल सभी देवता में से एक इसे देवता हैं जो भगतों के ऊपर जल्द ही किरपा बरसाते हैं हिंदु धर्म में भगवान महाकाल को सबसे सर्व स्रिष्ट देवता मानते हैं अगर वह अच्छे कर्म करते हैं तो उन्हें अच्छे फल जरूर देते हैं और दोस्तों अब आपका भी शमय आ चुका है जब भगवान महाकाल आपके अच्छे कर्मों का फल देने वाले हैं औ तीन दिनों की अंदर आपके कुंडिली में बहुत ही अच्छे अच्छे धन योग बनने वाले हैं जिसे दोस्तों आपको बहुत सारी चमतकारी बदलाव होंगे। अपने परभाव सालित था मेठी वाने दोरा दूसरों पर अपना परभाव बना लेंगे। इनके साथ-साथ दोस्तों आपको इंदर में कुछ शाबदानिया भी देखकर चलनी होगी। इन चार विश्यस वातों को भी ध्यान रखना होगा। दोस्तों ध्यान रखें कि जल्दबाजे में कोई भी निन्ने डालें वरना मुसीवत में पढ़ जाएंगे। इसलिए किसी अंजान व्यक्ति से कोई महत्पुन बातचित या काम करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह विचास मिमर्स तदा जांच परतल आवश्य कर लें। दोस्तों ध्यान रखें कि आपकी कोई सिक्रेट योजनाय जाहिर न करें। इसको अपने उपर हावी न होन दें। इसलिए मान से इसलिक कुछ बीचली तरह सकती है जिलें किसी भी परकार की पेपर वर्क को करतेश में बहुत ही साबधानी वरते हैं। दोस्तों आप बात के लिताप के लब लाइप के बारे में। दोस्तों पती पतनी का आपसी साहियो घर परिवार के वरस्ता को उच्ची तता सुखनामा बना कर रखेगा। प्रेम समंद में प्रगलता आएगी। परिवार जनों के भी समंद्य से पूर्न वहबार रहेगा ता कोई परिवारी समंद्य कायरकरम भी बन शकता है। वह आपके स्वास्ते के बारे में देखा जाए तो खासी जुखाम और गले समंद्य किसी भी परिशानी को नदर रंदाल ना करें। थोड़ी से समस्या भी होने पर तुरंद इलाज लेना जरूरी है। मौसम की वज़े से सरीर में दर्द वाहल के बुखार जैसे इसती रह सकती है। अपने दिन चार्य को समित रखें। मैं दोस्तों बात करें तापके उपाय के बारे में। दोस्तों आज का जो यह उपाय हम आप सभी को बताने वाले हैं। दोस्तों बात करते हैं आपका भागे साली रंग और भागे साली अंक क्या है। दोस्तों आपका भागे साली रंग नीला है और भागे साली अंक आठ है। दोस्तों भगवान महाकाल का असिरवात आप से भी को प्राप्त हो। सच्ची दिलशे कमेंड बॉक्स में जै महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेर जरूर करें धन्यवाद